रीवा सहित पूरे रीवा जोन में पुलिस द्वारा चलाया जा रहा नशा विरोधी अभियान अपने पूरे चरम पर है। पुलिस लगातार नशे के विरुद्ध कार्रवाई कर नशा कारोबारियों की कमर तोड़ने का काम कर रही है। इस अभियान के क्रम में आज रीवा के गोविंदगढ़ पुलिस ने संयुक्त टीम के साथ मिलकर नशे की एक बड़ी खेप को पकड़ा। पुलिस ने तकरीबन दस लाख से अधिक कीमती निन्यानवे किलो गांजे की खेप के साथ दो सगे भाइयों सहित चार तस्करों को गिरफ्तार किया है, जबकि एक तस्कर अभी फरार बताया गया। पकड़े गए तस्करों द्वारा दो अलग अलग गाड़ियों में यह खेप लोड की गई थी, जिसे छत्तीसगढ़ के रास्ते रीवा लाया गया। फिलहाल मामले में वाहन सहित गांजे की खेप को जब्त कर आरोपियों के खिलाफ एन डी पी एस act का अपराध दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। दरअसल यह कार्रवाई आज ही महेंद्र सिंह सिकरवार व एस पी विवेक सिंह के निर्देश पर गोविंदगढ़ पुलिस ने की है, जिसका खुलासा आज रीवा एस पी ने किया है। बताया गया कि पुलिस टीम ने गोविंदगढ़ स्थित छुहिया घाटी के नीचे घेराबंदी कर छत्तीसगढ़ पासिंग की दो गाड़ियों को पकड़ा, जिनकी तलाशी के दौरान पैकेट में बंद गांजे की खेप मिली। पुलिस को दोनों गाड़ियों से कुल निन्यानवे किलो गांजा मिला, जिसकी अनुमानित कीमत तकरीबन दस लाख रुपए आंकी गई है। पुलिस के मुताबिक कार्रवाई के दौरान मौके से दो सगे भाई शिवम तिवारी व उमाकांत तिवारी निवासी अमरपाटन सहित विकास गुप्ता व सनीकोल निवासी गढ़ रीवा को गिरफ्तार किया गया है, जबकि एक आरोपी अभी फरार है। मामले में फिलहाल आरोपियों के विरुद्ध एन डी पी एस act का अपराध दर्ज किया गया है और उनसे लाई गई खेप सहित गांजा तस्करी से जुड़े अन्य तस्करों के संबंध में भी पूछताछ की गई है, जिसमें जिले के अन्य कई तस्करों के नाम सामने आए हैं। फिलहाल पुलिस द्वारा की गई इस कार्रवाई में D S P Udit Mishra, D S P Himali Pathak, S I Shail Yadav सहित गोविंदगढ़ थाना प्रभारी शिवा अग्रवाल और उनकी टीम की सराहनीय भूमिका रही है।
जैसा कि आपको मालूम है कि रीवा में पिछले कुछ समय से हम लोग जो नशे को लेके काफी जो कार्रवाई को लेके काफी तत्पर हैं। उसके तारतम्य में आई जी सर ने एक स्पेशल टीम भी बनाई है। वो स्पेशल टीम लगातार आसूचना संकलन कर रही है, कहाँ से नशे की सामग्री आ रही है, कौन कौन उसके सप्लाई चेन है, और उसमें रीवा पुलिस लगातार पूरा उसमें मदद करी, सहयोग कर रही है। और कल दिनांक को सूचना मिली थी कि कोई एक गाड़ी नशे की सामग्री से उड़ीसा साइड से संभवतः रीवा में सप्लाई करने के लिए आ रही है, जिसमें मुखबिर सूचना पर कार्य करते हुए लगातार उसमें टीम बनाई गई थी और उसमें उदित, शिवा और राजीव और हिमाली और सभी लोग उसमें लगे थे। माइक टू उसका माइक टू अनिल सोनकर उसको पूरा निर्देशन उसमें कर रहे थे और जिसमें हमको फिर दो गाड़ियों को पकड़ने में सफलता मिली है।
जिससे हमको करीब अट्ठानवे पॉइंट छह के जी गांजा उसमें हमको मिला है। और जो तीन आरोपी इसमें गिरफ्तार हुए हैं, जिनका नाम शिवम तिवारी है, ये अमरपाटन का रहने वाला है, शनि देवाल रा, रावत है, ये रतहरा अपने रीवा का रहने वाला है, और विजय गुप्ता है, ये गढ़ का रहने वाला है। और इनके पास से दो गाड़ियां हमको मिली हैं, एक स्विफ्ट एक स्विफ्ट डिजायर मिली है और कुछ मोबाइल फोन, और करीब ये जो निन्यानवे किलो गांजा है करीब नौ लाख रुपए का है, तो करीब तीस लाख का पूरा मशरूका इसमें जब्त किया है। इनसे पूछताछ की जा रही है, पूरा कैसे सप्लाई करते हैं, कैसे लाते हैं, किससे बातचीत होती है वहाँ पे उड़ीसा और आंध्रा के बॉर्डर पे, और उसके ऊपर भी कार्रवाई स्टार्ट कर दी गई है।
सर, ये कहाँ से लाई जा रही थी और कहाँ के लिए लाई गई?
ये जो एक वहाँ पे उड़ीसा और आंध्रा के बीच में एक बॉर्डर एरिया है, जो भी सप्लाई करते हैं वहाँ पे वहाँ पे किसी कोई नंबर इनको मिलता है जिसके आधार पे वहाँ जाते हैं। फिर उसके बाद इनकी गाड़ी को इनसे ले लिया जाता है, उसको लोड किया जाता है कहीं अज्ञात स्थान पे और इनको वापस उस गाड़ी को सप्लाई कर दिया जाता है। तो ये पूरा इस तरह का मोडस ऑपरेंडी वहाँ पे यूज करते हैं, ताकि अगर इनके पूछताछ भी हो पाए तो इनको ये नहीं मालूम होता कि कहाँ पे इनकी गाड़ी लोड हुई है, कहाँ से लाया गया और कौन उसमें मेन वो था। लेकिन हम लोग पूरे सभी मुखबिर और सारे टेक्निकल इनपुट्स हम इसमें इकट्ठा कर रहे हैं और निश्चित रूप से इसमें भी आगे कार्य कर रहे हैं कि जो पूरा सप्लाई चेन है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, कहाँ एंड होता है वो।